नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम मम सहोदर। हे आर्यवर्त देश के रहने वाले मेरे हम और भाइयों, आप सभी को मेरा नमस्कार है, स्वागत है नाड़ी वैद्य कायाकल्प के इस प्रोग्राम के अंदर। हम चाहते हैं आप स्वस्थ रहें, आपका परिवार स्वस्थ रहे। यज्जाग्रतो दूरमुदैति मुदैवहं तदौ सुप्तस्य तथैवेति दूरांगम ज्योतिषाम ज्योतिरेकम तन्मे मनः शिव संकल्पम अस्तु। मेरा मन जो जागते हुए सोते हुए हजारों करोड़ों मील चला जाता है, यह मन कभी भी चंचल ना होवे। मानव कल्याण की बात करें, मानव हित की बात करें, इसलिए मैं आज आपको एक बड़ा रहस्य बताना चाहता हूँ। क्यों भारत एक सोने की चिड़िया थी, क्यों भारत एक समृद्धिशाली राष्ट्र था, क्यों भारत में सभी व्यक्ति स्वस्थ होते थे, टेंशन रहित होते थे, किसी को डिप्रेशन नहीं होता था, लड़ाई झगड़ा नहीं होता था, शांति रहती थी। क्योंकि भारत के अंदर एक दिनचर्या ऐसी थी, वेदों के अंदर आपके रहने सहने का एक तरीका ऐसा दिया गया था जिससे आप लोग अपने आप स्वस्थ हो जाते थे। सामूहिक परिवारों का जिक्र किया गया है। सभी घर में दादा से लेकर के पोते तक रहते थे, एक ही घर के अंदर सात सात पीढ़ियां रहती थी। उससे क्या होता था, अपने मन के विचारों को हम एक दूसरे से बांट लेते थे, एक दूसरे की सहायता करते थे, इकट्ठे बैठ कर के खाते थे और एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे का आदर सत्कार भाव होता था। इस आदर सत्कार और भाव के कारण हम कभी गलत कार्य नहीं करते थे। हमारे ऊपर एक दबाव होता था जिससे हम सही कार्य करने का प्रयत्न करते थे। माँ बहन के हाथ के बनाए गए भोजन का प्रयोग करके भावों से जो भावित भोजन था उस भोजन को प्राप्त करके हम श्रद्धावान रहते थे। आयुर्वेद के अनुसार दिनचर्या व्यतीत करने से जो आपके भोजन के अंदर, आपके मसाले के अंदर, आहार विहार के अंदर जो औषधियाँ थी, उन औषधियों का प्रयोग करके आपका मन स्वस्थ रहता था। आप शांति में रहते थे, आप ताकतवर होते थे। खासकर महिलाओं में कभी डिप्रेशन नहीं होता था, उनके बाल नहीं झड़ते थे, गंजी नहीं होती थी, सफ़ेद बाल नहीं होते थे। लेकिन क्या कारण है कि आज प्रत्येक महिला जो है गुस्से में आ गई है, बाल झड़ गए हैं, सफ़ेद बाल हो रहे हैं, कुरूप हो गई हैं, जो कोमलता का स्वरूप मानी जाती थी। क्योंकि क्योंकि आज उस प्रत्येक महिला को जाने और अनजाने में आजकल के डॉक्टर्स के द्वारा उन अंग्रेजी दवाओं का प्रयोग किया जा रहा है जो अंग्रेजी दवाएं भावों से भावित नहीं हैं, जिन अंग्रेजी दवाओं का निर्माण केमिकल्स से किया गया है, जिन दवाओं का निर्माण जो है जिंदा पशुओं को उल्टा लटका करके उनकी त्वचा से खाल को काट करके उस खाल से रक्त को निकाल कर उस रक्त से एचबी लेकर के उस एचबी को खिलाया जाता है रक्तवर्धक औषधि के रूप में। जिस औषधि का निर्माण किया गया है शरीर के अंदर रक्त का निर्माण करने के लिए, उस औषधि के निर्माण की प्रक्रिया मैं आपको बता रहा हूँ। जब चीखते चिल्लाते पशु के शरीर से निकले हुए रक्त से और उस रक्त में से लेकर के जब आप उस एचबी का ग्रहण करेंगे तो आप कभी शांत नहीं रह सकते और माँ के गर्भ में पलने वाला वो बच्चा उससे भी ज़्यादा अशांत हो जाएगा। इसलिए छोटे से बच्चे से लेकर के बूढ़े तक अथाह गुस्सा हो रहा है, क्योंकि जिस रक्तवर्धक औषधि का प्रयोग माता के गर्भ के समय प्रयोग कराया गया, उसका प्रयोग करने से हमारे अंदर अशांति फैल गई। जिस आचार व्यवहार के कारण जिस संस्कृति को नष्ट करके जिस संस्कृति को दिखाया जा रहा है, उस संस्कृति के प्रभाव से चारों तरफ से बलात्कार और डकैती जैसी समस्याएं पैदा हो रही हैं। चारों तरफ जिस देश के अंदर कहते थे धनमा अधमा धनम इच्छन्ति, अधम व्यक्ति धन को चाहते हैं, आज वहीं धन की प्रवृत्ति को बढ़ा करके एक दूसरे को लूटा जा रहा है। यहाँ तक कि भाई और भाई को मार रहा है, भाई अपने बाप को मार रहा है, बाप और बेटे के अंदर झगड़ा हो रहा है, माँ बेटी के अंदर झगड़ा हो रहा है, कलह हो रहा है, मात्र पैसे के लिए। टका एव धर्म है, टका एव कर्म है, टका ही परमम पदम, यस्य गेहे नास्ति टका हा टका टक टका टका टक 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 लगी हुई है। आज आपके अंदर भावना भर दी गई है, इस तरह की शिक्षा का प्रभाव आपके अंदर आ गया है, जिसमें कहा गया है कि टका ही धर्म है, टका ही सबसे बड़ी चीज है। लेकिन मेरे शास्त्रों में कहा गया था गोधन गज धन और धन रतन खान, जब आवे संतोष धन सब धन धुरी समान। कि चाहे गौ का धन हो, चाहे हाथियों का धन हो, चाहे हीरे जवाहरात का धन हो, लेकिन इन धनों से सबसे बेहतर धन है संतोष धन। जब आवे संतोष धन सब धन धुरी समान, बाकी सब धन जो है धुरी के समान होता है, धूल के समान होता है। अधमा धनम इच्छन्ति धन मानम च मध्यमा, अधम जो व्यक्ति हैं वो धन को चाहते हैं, जो मध्यम व्यक्ति हैं वो धन और मान को चाहते हैं, उत्तम व्यक्ति मान को चाहते हैं। ये संस्कृति हमारे यहाँ से लोप हो गई, इसके कारण आज इतनी समस्याएं पैदा हो गई हैं। और इन समस्याओं के बावजूद भी आप देखिए कि आपका कारोबार बढ़ते हुए, आप एकल परिवार में रहते हुए, सभी प्रकार की फल और सब्जियों का प्रयोग करते हुए आज प्रत्येक व्यक्ति रोगी है। आज प्रत्येक व्यक्ति साधन संपन्न होते हुए भी कंगाल है, क्योंकि आपका पैसा अंग्रेजी दवाओं के माध्यम से विदेशों के अंदर जा रहा है और उन अंग्रेजी दवाओं से आपके शरीर के अंदर रोग पैदा हो रहे हैं।
आपने जब खांसी का इलाज शुरू किया तो आपको एंटीबायोटिक्स दे करके खांसी को सुखा दिया गया। उस खांसी के बार बार होने पर जिस दवा का बार बार प्रयोग किया गया उससे दमा बन गया और दमे का इलाज करते करते टीबी बन गई, टीबी से फेफड़े का कैंसर बन गया। जिस डिप्रेशन का इलाज करने के लिए आप निकले उस डिप्रेशन के लिए आपको ऐसी औषधि दे दी गई जो आपको नशा करती है। आप दिन और दुनिया से दूर रहने लग गए। धीरे धीरे आपका शरीर इतना कमज़ोर हो गया कि आपका शरीर किसी काम का नहीं रहा। एक के बाद दो, दो के बाद तीन, लेकिन उनके पास पैसा अंग्रेजी दवाओं के माध्यम से जाता रहा। घुटने के दर्द का आपने इलाज शुरू किया, आपके घुटने मोटे होने लग गए, आपकी त्वचा पर शोथ आ गया, आपको एलर्जी पैदा हो गई, आपका बीपी बढ़ने लग गया और उसी बीपी के बढ़ने से किडनी चली गई और उसी बीपी के बढ़ने से आपको पैरालाइज हो गया। और उन अंग्रेजी दवाओं का प्रयोग करते करते आपके शरीर के अंदर रोग आ गए और आपका पैसा विदेश में चला गया। आपका भारतवर्ष कंगाल हो बनता जा रहा है, रोगों का घर बनता रहा जाता रहा है और उनकी एक मार्केट का सबसे बड़ा साधन बनता जा रहा है। आपने इलाज शुरू किया मोटापे का, आपने इलाज शुरू किया शुगर का, आपने इलाज शुरू किया हृदय रोग का। क्या कोई रोग आपका ठीक हो गया? या किसी रोग के लिए डॉक्टर ने आपको कहा कि आपकी दवाई कभी बंद हो जाएगी? नहीं कहा, न सुना होगा न सुनोगे, क्योंकि वे तो आपको कहते हैं कि अगर आप शुगर के रोगी हो गए तो घी और दूध को बंद कर दीजिए। वो कहते हैं आपको कि हृदय रोगी हो गए तो घी और दूध को बंद कर दीजिए। वो कहते हैं कि आपका बीपी बढ़ गया है तो आप दोपहर में भोजन खाइए, थोड़ा थोड़ा करके खाइए। आपको शुगर हो गया है तो सारा दिन थोड़ा थोड़ा करके खाइए। आपको हृदय रोग हो गया है तो घी को बंद करके तेल का प्रयोग कर लीजिए। तेलम तेजम हरती, तेल तो तेज को हरता है। डीआरडीओ भारत सरकार की एक रिपोर्ट है जिसने कुछ चूहों पर उसका एक्सपेरिमेंट किया था। कुछ चूहों को तेल खिलाया गया था और कुछ को घी खिलाया गया था। जिनको घी खिलाया गया वो सभी स्वस्थ थे और जिनको तेल खिलाया गया उन सब में कैंसर था। तो जो व्यक्ति तेल का प्रयोग करते हैं उनके घर, उनके अंदर कैंसर पैदा हो सकता है, लेकिन घी खाने वाला व्यक्ति कभी कैंसर का रोगी नहीं हो सकता। लोहे की कढ़ाई में, स्टील के बर्तन में भोजन पकाने वाला व्यक्ति कभी कैंसर का रोगी नहीं हो सकता। घी और दूध खाने वाले व्यक्ति को कभी टेंशन नहीं हो सकता, कभी बीपी नहीं हो सकता, कभी हृदय का रोग नहीं हो सकता। हृदय का रोग क्या है? जब शरीर के अंदर आम रस का पाचन नहीं होता तो मल जो है वह रक्त में चला जाता है और रक्त को चिपकने लग जाता है। वही जब हमारी धमनियों में जाता है तो सांस फूलने लग जाता है, छाती में दर्द होने लग जाता है, जिसको आप ब्लॉकेज कहते हैं।
ऐसी अवस्था पर अगर आप कोई चिकनी चीज़ ले लेते हैं, घी तेल जैसा कोई मिश्रण ले लेते हैं, तो उस मल को बाहर निकाल सकता है, लेकिन ऐसा आपको नहीं बताया गया। आपको कहा गया कि घी को बंद कर दीजिए, दूध पीना बंद कर दीजिए, चाय का प्रयोग कीजिए, क्योंकि चाय पिएंगे तो आप रोगी बने रहेंगे। एक बार खाए योगी, दो बार खाए भोगी, तीन बार खाए रोगी। अगर आप एक बार खाएंगे तो स्वस्थ बन जाएंगे, लेकिन वो नहीं कहते। वो कहते हैं कि सारा दिन थोड़ा थोड़ा करके खाइए, कि जो ज़्यादा खाता है वो रोगी बन जाता है। यही मोटापे का कारण है, ये बीपी का कारण है, और आपका पैसा विदेशों में जा रहा है। मैं आपको एक अद्भुत बात बताना चाहता हूँ। हमारे शास्त्रों के अंदर कहा गया है कि ये रसायन बुढ़ापे को नहीं आने देता। रसायन एक ऐसी औषधि है जिसको च्यवन ऋषि ने खाया, जवान हो गया। रसायन एक ऐसी औषधि है जो महाभारत में भीम ने प्रयोग किया था, दस हजार हाथियों का बल प्राप्त किया। रसायन एक ऐसी चीज़ है जो शरीर में आए हुए प्रत्येक रोग को नष्ट करता है, मेरे शास्त्र कहते हैं। मैं श्लोक से बताता हूँ। दीप्त अंतरग्नि परिशुद्ध कोष्ठ प्रत्यग्र धातु बलवर्णश्च दृढ़ इंद्रिय मंद जर है नित्य रसायन से भी पुरुषों प्रतिष्ठ है। जो पुरुष रोजाना रसायन का सेवन करता है उसके बारे में ये बातें कही गई हैं कि उसकी अग्नि दीप्त हो जाती है, कोष्ठ शुद्ध हो जाते हैं और सभी धातुओं का सही रूप से निर्माण होकर के वह बुढ़ापे को नष्ट कर देता है। मैंने अपने तीस साल के चिकित्सा अनुभव में रसायन का प्रयोग करके प्रत्येक रोगी को रोग से मुक्त किया, शास्त्रों का प्रमाण दिया, लेकिन हमने भी उसी भाषा में इन डॉक्टर्स को समझाने का प्रयत्न किया कि हमारी औषधि क्यों और कैसे काम करती है। हमने माइक्रोबायोलॉजी की लैब लगाई। उस लैब के अंदर मैं आपको वायरस दिखाता हूँ, ये एड्स का और कैंसर के वायरस। इस एड्स के वायरस के ऊपर जब मैंने रसायन का प्रयोग किया तो मात्र ग्यारह दिन के अंदर जो वायरस इतना बड़ा था वह छोटे रूप में आ गया, इतना छोटा हो गया वो वायरस। अगले ग्यारह दिन के अंदर उस रसायन ने इस वायरस को और सूक्ष्म बना दिया। ये आप देखिए जो मैं दिखा रहा हूं आपको, यह वायरस इतना छोटा हो गया और अगले ग्यारह दिन के अंदर यह वायरस सदा के लिए लोप हो गया। लेकिन कैसे लोप हुआ, कैसे नष्ट हुआ? इसने शरीर पर कोई दुष्प्रभाव नहीं किया। उन लोगों की तरह से जो उन्होंने कीमो किया कैंसर के इलाज के लिए, उन्होंने एड्स के इलाज के लिए जो इलाज दिया, इलाज नहीं था, शरीर में दूसरे रोग बढ़ते चले गए। मेरे इस रसायन का प्रयोग करने से एड्स भी खत्म हो गया, कैंसर भी खत्म हो गया, और सबसे अच्छी बात क्या रही कि शरीर में कोई दूसरा रोग पैदा नहीं हुआ। और इससे अच्छी बात ये रही कि मेरे देश का पैसा मेरे देश में आया। हमने रोग को भी नष्ट कर दिया, अपने पैसे को भी बचाया, अपने मन को शांत बनाया, अपने आप को स्वस्थ और समृद्ध बनाया।
लेकिन आप लोग भी जानिए, आप लोग भी समझिए, क्योंकि आयुर्वेद क्या कहता है, पथ्य सेविनः किम भी सज्जम। जो व्यक्ति परहेज से रहेगा उसको औषधि की आवश्यकता नहीं है। अपथ्य सेविनः किम भी सज्जम, अगर आप बद परहेजी करेंगे तो आपको औषधि की आवश्यकता नहीं है। किसी कारणवश आपका शरीर रोगी हो गया है, अगर आप हृदय रोगी हैं तो भी, आप शुगर के रोगी हैं तो भी, किडनी के रोगी हैं तो, अर्थ ऑस्टियोआर्थराइटिस या गठिया के अगर आप रोगी हैं तो भी, अगर आप आयुर्वेद की दवाओं का प्रयोग करते हैं तो आप पूर्ण स्वास्थ्य को प्राप्त करते हैं। मैं बात कर रहा था उस रसायन की, मैं बात कर रहा था उन रोगों की जिनका इलाज करते करते आपका पैसा विदेशों में जा रहा है, आप रोगों का घर बनते जा रहे हैं। अगर आप आयुर्वेद को अपनाएंगे तो आप स्वस्थ हो जाएंगे, समृद्ध हो जाएंगे, शांतिमय हो जाएंगे। हमने आपके लिए कुछ औषधों का निर्माण किया है जिसमें सबसे बड़ा कार्य रसायन का है, जिसको मैंने दिखाया कि किस तरह से हमारे रसायन ने एड्स के वायरस को नष्ट कर दिया, कैंसर के वायरस को नष्ट कर दिया, किस तरह से मस्कुलर डिस्ट्रोफी के वायरस को, नमूनिया के वायरस को हमने सदा के लिए नष्ट किया। हमारे यहाँ थैलीसीमिया के रोगियों को ठीक किया जाता है, हृदय रोगियों को घी खिला करके ठीक किया जाता है, मीठा खिला करके शुगर के रोगियों को ठीक किया जाता है। क्योंकि मैं नहीं, मेरे शास्त्रों में कहा गया है, मेरे शास्त्रों में यथा शास्त्रे सुनिर्णीतम तथा व्याधि चिकित्सितम, जैसा शास्त्रों में कहा गया वैसी हम चिकित्सा करते हैं और उस चिकित्सा से न संयाति यो व्याधि, जो व्याधि नष्ट नहीं होती स व्याधि कर्मजो बुद्ध। उस व्याधि को बुद्धों ने, विद्वानों ने कर्मज व्याधि कहा गया। और उस कर्मज व्याधि के लिए क्या करना चाहिए? नित्य वृद्धोपसेविनः चत्वारिस्तस्य वर्धन्ते आयु विद्या यश और बल। जिन चीज़ों को प्राप्त करने के लिए आज आप भटक रहे हैं, कभी किसी पाखंडी के पास, किसी पोप के पास, किसी मुल्ला के पास, किसी मौलवी के पास जाकर के जो भटक रहे हैं आप, अगर अपने घर में बैठे हुए, अपने घर में बैठे हुए अपने माता पिता का अपमान सम्मान करो, उन वृद्ध व्यक्तियों की सेवा और सम्मान करो, जिस वृद्ध व्यक्तियों की सेवा करके, जिस माता पिता की सेवा करके, जिसको आप भगवान गणेश कहते हैं, शिव पुत्र को, उस पार्वती पुत्र की आप एक रचना सुन लीजिए। गणेश को और कार्तिक को को एक बार शिव जी ने कहा कि आप ब्रह्मांड का चक्कर लगा करके देखिए, जो ब्रह्मांड में चक्कर लगा करके सबसे पहला व्यक्ति आएगा, समझो वो हमारा प्रिय पुत्र होगा। कार्तिकेय जी घोड़ा लेकर के भाग गए, खड़े हुए, ब्रह्मांड का चक्कर लगा करके आ रहे थे, सामने आता हुआ देख करके जो गणेश जी माता पिता के पास बैठे हुए थे, तुरंत उठे और माता पिता का चक्कर लगा करके खड़े हो। पार्वती हंसने लगे, भगवान ये क्या हो रहा है? तो उन्होंने पूछा, गणेश ये क्या किया?
तो गणेश जी हंसकर कहते हैं कि माता और पिता से बड़ा ब्रह्मांड नहीं हो सकता। आपने ब्रह्मांड का चक्कर लगाने के लिए कहा था, मैंने ब्रह्मांड का चक्कर लगा लिए और आप देखिए कि वो पहले आए कि मैं पहले आया। तो उसी माता पिता का मैं जिक्र कर रहा हूँ। देवा देयम इति कापुरुषा वदंती, कायर पुरुष कहते हैं कि भाग्य देगा, लेकिन जो विद्वान व्यक्ति हैं वो अपने सामर्थ्य से प्राप्त करते हैं। आप लोग भी अगर अपने माता पिता की सेवा करेंगे, क्योंकि आपके देव हैं। देवता किसे कहते हैं? जो देते हैं। आपके माता पिता ने आपको जन्म दिया, जो आपके देवता हैं। आपके बहन भाई जिन्होंने आपको प्यार दिया, वे आपके देव हैं। आपके रिश्तेदार जिन्होंने आपको आशीर्वाद दिया, वो आपके देव हैं। आपके गुरुजन जिन्होंने आपको शिक्षा दी, रोजगार योग्य बनाया, नैतिक शिक्षा दी उन्होंने, वे आपके देव हैं। अगर आप उन देवों को प्रसन्न रखते हैं तो संसार की कोई भी वस्तु ऐसी नहीं जिसे आप प्राप्त नहीं कर सकते हो। किसी भी चीज़ को प्राप्त करने के लिए अगर आप इन देवों की आराधना करते हैं, संस्तुति करते हैं, इनका सत्कार करते हैं, इनको हर्षित कर लेते हैं, तो आपको अवश्य ही प्राप्त होगी। कई बार रोगी आते हैं श्वेत कुष्ठ के, सोराइसिस के, असाध्य रोग लेकर आते हैं, तो मैं हंसकर कई बार कह लेता हूँ कि आप बताइए, क्या आपने अपने माता पिता की सेवा करते हो? तो हंसकर कहते हैं जी हम तो बहुत चाहते हैं, लेकिन माता पिता हमें पसंद नहीं करते, वो छोटे भाई के साथ रहना पसंद करते हैं। मैंने कहा कि आपके कितने बच्चे हैं? तो कहते हैं जी मेरे तीन बच्चे हैं। मैं कोई बच्चा है जो आपको बुरा लगता हो? नहीं जी। जब आपको अपने बच्चों में से कोई बच्चा बुरा नहीं लगता तो आपके पिता के बारे में या माँ के बारे में आपने कैसे सोच लिया कि वो आपके छोटे बच्चे भाई को पसंद करते हैं, आपको पसंद नहीं करते? लज्जित हो जाते हैं, नगरे नजरें झुक जाती हैं। जिस माँ ने अपने मुख का निवाला निकाल कर आपको पैदा किया, वो माँ आपकी विरोधी नहीं हो सकती। जिस बाप ने आपकी उन्नति के लिए आपने एक रोटी मांगी, दो रोटी खिलाई, जिस आपने एक चीज़ चाही उसने दस चीज़ देने का प्रयत्न किया, आपकी एक उन्नति के लिए उसने अपने हजारों अक्षरों को खो दिया, वो बाप कभी आपके विरुद्ध नहीं हो सकता। हो सकता है आपके अंदर कोई कमी हो जो उनके प्यार को आप समझ ना रहे हो। अपने मन के अंदर आप झांकिए कि जब आप अपने प्रत्येक पुत्र को प्राप्त करते खुश रहते हैं, उनसे प्यार करते हैं, तो आपके पिता क्या एक पिता नहीं है? क्या आप उनकी संतान नहीं है? इस तरह से अगर आप अपने माँ बाप का सम्मान करते हैं तो आपका श्वेत कुष्ठ मैं दूर कर सकता हूँ, आपके सोराइसिस का रोग जो असाध्य रोग है मैं उसको ठीक कर सकता हूँ, क्योंकि जब आप ऐसा कार्य करेंगे और वे ठीक भी हो गए, क्योंकि माता पिता के प्यार में जो आशीर्वाद में जो फल है वो कहीं भी किसी भी पृथ्वी पर किसी भी लोक में प्राप्त नहीं हो सकता। उसके आधार पर ऐसे असाध्य रोगी को तो अवश्य ये करके देख लेना चाहिए। बहुत सी बहनें दुखी होती हैं कि बच्चा पढ़ नहीं रहा है, आज्ञाकारी नहीं बन रहा है, तो मैं हंस कर कह देता हूँ क्या आप अपनी सेव-, सास की सेवा करती हैं? तो कहती जी हमारे पास तो रहती नहीं। जब आपकी सास आपके पास नहीं रहती, आप अपनी माता से दूर रहती हैं, तो यह बच्चा भी आपसे अवश्य ही दूर रहेगा, क्योंकि जैसा आपने किया है वैसा ही आपकी संतान भी करेगी। और जब आपकी संतान कर रही है तो आप परेशान क्यों हैं? क्यों आप टेंशन में रहती हैं? क्यों आप रोगी बनती जा रही हैं? क्यों आप बीपी की रोगी हो रही हैं? क्यों आप शुगर का रोगी हो रही हैं? क्योंकि जैसा पाओगे, जैसा बोओगे वैसा ही तो काटोगे। जैसे व्यवहार में आप रहोगे वैसा ही व्यवहार तो आपका बच्चा करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा आपके साथ रहे, आपकी सेवा करे, तो आप भी अपने बड़ों के साथ रहिए, उनकी सेवा शुश्रूषा कीजिए, आपकी संतान भी आपकी बनकर रहेगी, इसको कोई नकार नहीं सकता। अगर इसके लिए आप कहीं गंडा बंधवाते हैं, कहीं तोरी, कहीं जाप करते हैं, तो ये व्यर्थ है, क्योंकि इसी तरह से व्यर्थ है जिस तरह से एक अनजान व्यक्ति जानते हुए भी कुछ नहीं करता है। आप देख लीजिए, कई बार व्यक्ति कहते हैं जी मैं तो बड़ी सेवा करता हूँ, बड़ी धार्मिक हूँ, मैं तो रोज़ाना मंदिर में जाता हूँ, लेकिन फिर भी बड़ा दुखी हूँ। क्यों दुखी है? जिस तरह से आप अपने बच्चे को तैयार करके स्कूल में भेज देते हैं, वह स्कूल में जाकर के माँ बाप को पुकारता रहता है, तो पहली बात तो मास्टर जी उसको वहाँ से निकाल देते हैं, घर पर आ जाता है। और जब घर पर आता है तो माँ भी उसको पीटती है कि हमने तुम्हें स्कूल में पढ़ने के लिए भेजा था, नाम लेने के लिए नहीं भेजा। इसी तरह से परमपिता परमेश्वर ने भी आपके शरीर का निर्माण करके उसमें बुद्धि दे करके इस संसार रूपी स्कूल में आपको भेज दिया, और यहाँ जाकर के आप दिन रात उसी का स्मरण करते रहेंगे तो उसी तरह से आपको दंडित करता है जिस तरह से एक माँ अपने बच्चे को करती है। क्योंकि कर्मण्येवाधिकारस्ते, आपका कर्म करने का अधिकार है, मानव जीवन मिला है तो आपको कर्म करना चाहिए, अपनी बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए, अपने हाथ और पैरों का प्रयोग करके मानव कल्याण की बात करनी चाहिए। जब आप मानव कल्याण की बात करेंगे तो आपका परमपिता परमेश्वर आपसे अवश्य खुश होगा और आपको मन चाही चीज़ें अवश्य प्राप्त होगी, क्योंकि आपने उनके अनुरूप कार्य किया है। अगर आप उनकी इच्छा के अनुरूप विरुद्ध कार्य करते हैं तो आपका कोई कार्य सफल नहीं हो सकता। तो सफलता की प्राप्ति के लिए, मन की शांति के लिए, समृद्धि के लिए आपको आयुर्वेद को अपनाना चाहिए, अपनी संस्कृति को अपनाना चाहिए, अपनी संस्कृति को अपनाना चाहिए। तब आप ये प्रयोग करेंगे तो अवश्य ही आप सभी चीज़ों को प्राप्त करेंगे। और बहुत सी चीज़ें मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हमारे इस रसायन के द्वारा, वैदिक कटुअर के द्वारा, यवक्षारादि चूर्ण के द्वारा आप ब्लड प्रेशर को सदा के लिए ठीक कर सकते हैं। आप बीपी को, जिसके लिए सारा दिन दवाइयाँ खाते रहते हैं, उस बीपी को हम दूसरे दिन ख़त्म कर देते हैं।
सर्वाइकल स्पॉन्डोलाइटिस, जिसके दिमाग में चक्कर आता हो, जिसकी गर्दन में दर्द होता हो, गर्दन मोटी हो गई हो, या जिसको आप माइग्रेन कहते हैं, सिर का दर्द कहते हैं, उस सिर के दर्द को भी हमारे द्वारा बनाई गई औषधियों से तुरंत फायदा होता है, क्योंकि ये सभी औषधियाँ भावों से भावित हैं, ये सभी औषधियाँ मंत्रों से अभिमंत्रित हैं। जिस तरह से एक व्यक्ति बाजार का भोजन, बारात का भोजन एक दिन करता है, अगले दिन कर नहीं पाता, लेकिन माता के हाथ का भोजन सारी जिंदगी करता और स्वस्थ रहता है, क्योंकि वह भाव होते हैं, वह भाव नहीं होते। इसीलिए हमारे द्वारा जो औषधि बनाई गई है वो भावों से भावित है। एक वैद्य जब अपनी औषधि का निर्माण करता है तो उसके अंदर एक भाव होता है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिन दुख भाग भवेत्, कि किसी भी व्यक्ति को दुख नहीं होना चाहिए, सभी व्यक्ति स्वस्थ रहें। इन्हीं भावों के साथ जब औषध का निर्माण किया जाता है और निर्माण करते हुए मर्दनम गुणवर्धनम, उसको रगड़ा जाता है, घोंटा जाता है, और घोंटते घोंटते जब मंत्रों से अभिमंत्रित किया जाता है, ओम नमः महाविनायकाय अमृतम रक्ष रक्ष मम फल सिद्धिम देहि देहि रुद्र वचने न स्वाहा। जब हम विनायक भगवान से, रुद्र भगवान से, शिव भगवान से प्रार्थना करते हैं कि जिस औषधि का मैं निर्माण कर रहा हूँ, यह औषधि मानव कल्याण के लिए अमृत की वर्षा करे। इन भावों के साथ जब मैं इस औषध का निर्माण करता हूँ तो हमारा वैदिक कटुअर्क आपके ब्लड प्रेशर को सदा के लिए दूर कर देता है, कब्ज के रोग को समूल नष्ट कर देता है। हमारा यवक्षार आदि चूर्ण आपके बीपी को ठीक करता हुआ पथरी को भी निकाल देता है, चाहे वो गाल ब्लैडर की स्टोन हो, चाहे किडनी की पथरी हो, चाहे वो मूत्राशय की ग्रंथि क्यों ना हो, उनको काट करके बाहर निकाल देता है। और रसायन तो गर्भाशय की ग्रंथि, फिलोपियन ट्यूब की ब्लॉकेज, और आपके अगर कीटाणु नहीं बनते हैं, ओजोस्पर्म का रोग है तो वहाँ कीटाणु को भी पैदा करता है। जो व्यक्ति कहते हैं कि ऑपरेशन करना पड़ेगा या गर्भाशय को बाहर निकालना पड़ेगा, वे व्यक्ति अगर इस रसायन का प्रयोग करते हैं तो गर्भाशय की ग्रंथि निकल जाती है, रसोली खत्म हो जाती है, माहवारी की कोई समस्या होती है वो सदा के लिए दूर हो जाती है। जिसकी हड्डियां नहीं जुड़ती हैं वो व्यक्ति एक बार रसायन का प्रयोग करके देखिए, एक महीने के अंदर उसकी हड्डियां जुड़ जाएंगी, क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है यथा शास्त्रीय सुनिर्णीतम तथा व्याधि चिकित्सितम। जैसा शास्त्रों में कहा गया है वैसे व्याधि की चिकित्सा अगर आप कर देते हैं तो आप अवश्य ही स्वस्थ हो जाएंगे। एक बार फिर मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि पथ्य सेवी नहीं, आपको पथ्य सेवी होना चाहिए, क्योंकि रोग का कारण जो है वो है अति स्निग्धात। जो आप तली हुई चीज़ों का प्रयोग करते हैं ये सबसे बड़े रोग का कारण है। शीतो उष्ण अकर्म सेवनात्, जब ठंडे के साथ गर्म का प्रयोग करते हैं तो ये बीमारी का कारण है।
अध्यसनात् जब भोजन के ऊपर भोजन कर लेते हैं, ये बीमारी का कारण है। दिवा स्वप्नात् दिवा दिन में खाना और दिन में सोना जो है ये बीमारी का कारण है। अति संताप क्रोध शोक तथा जो बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं, चिंता करते हैं, ये सब बीमारी का कारण है। आप इनसे दूर रहिए, सदा स्वस्थ रहेंगे। टीवी स्क्रीन के ऊपर जो नंबर देख रहे हैं, हमारी शाखाओं से आप हमारे द्वारा बनाई गई औषधियों का प्रयोग करके अपने शरीर को स्वस्थ बना सकते हैं। हो सके तो एक बार हमें नाड़ी दिखा करके अपने रोग का सही कारण जान सकते हैं। गच्छामि पुनर्मिलनाय, जा रहा हूँ पुनः मिलने के लिए इसी भाव के साथ कि आप स्वस्थ रहें, अपने परिवार को स्वस्थ रखें, भारतवर्ष को स्वस्थ रखें। जय हिंद, जय भारत।